महाभारत युद्ध से पहले कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र को तैयार किया जा रहा था। एक पेड़ पर एक गौरैया अपने चार बच्चों के साथ रहती थी। जब उस पेड़ को उखाड़ा जा रहा था तो उसका घोंसला जमीन पर गिर गया और भयभीत गौरैया मदद के लिए इधर उधर देखती रही। तभी उसने श्री कृष्ण को अर्जुन के साथ वहां आते देखा। गौरैया बहुत मुश्किल से किसी प्रकार श्री कृष्ण के पास पहुंची और उनसे विनती की, हे प्रभु श्री कृष्ण, कृपया मेरे बच्चों को बचाए क्योंकि लड़ाई शुरू होने पर कल उन्हें कुचल दिया जाएगा। सर्वव्यापी भगवान बोले, मैं तुम्हारी बात सुन रहा हूँ, लेकिन मैं प्रकृति के कानून में हस्तक्षेप नहीं कर सकता। गौरैया ने कहा, हे भगवान, मैं जानती हूँ कि आप मेरे उद्धार करता हैं। मैं अपने बच्चों के भाग्य को आपके हाथों में सौंपती हूँ। अब यह आपके ऊपर है कि आप उन्हें मारते हैं या उन्हें बचाते हैं। श्री कृष्ण ने कहा, कालचक्र पर किसी का बस नहीं है। गौरैया ने विश्वास और श्रद्धा के साथ कहा, प्रभु, आप कैसे और क्या करते हैं वो मैं नहीं जान सकती। आप स्वयं काल के नियंता हैं, यह मुझे पता है। मैं सारी स्थिति एवं परिस्थिति एवं स्वयं को परिवार सहित आपको समर्पण करती हूँ, बाकी आपकी मर्जी। भगवान बोले, अपने घोंसले में तीन सप्ताह के लिए भोजन का संग्रह कर लो, फिर मैं देखता हूँ। गौरैया और श्री कृष्ण के संवाद से अनभिज्ञ अर्जुन गौरैया को दूर भगाने की कोशिश करते हैं। गौरैया ने अपने पंखों को कुछ मिनटों के लिए फुलाया और फिर अपने घोंसले में वापस चली गई। दो दिन बाद शंख के उद्घोष से युद्ध शुरू होने की घोषणा की गई। श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि अपने धनुष और बाण मुझे दो। श्री कृष्ण ने अर्जुन से धनुष लेकर एक हाथी को निशाना बनाया, लेकिन हाथी को मार के नीचे गिराने के बजाय तीर हाथी के गले की घंटी में जा टकराया और एक चिंगारी सी उड़ गई। लेकिन केशव, तुमने हाथी को क्यों तीर मारा? अर्जुन ने पूछा। क्योंकि इस हाथी ने उस गौरैया के आश्रय उसके घोंसले को, जो कि एक पेड़ पर था, उसको गिरा दिया था। कौन सी गौरैया? अर्जुन ने पूछा। इसके अतिरिक्त हाथी तो अभी स्वस्थ और जीवित है, केवल घंटी ही टूटकर गिरी है। अर्जुन के समस्त सवालों को खारिज करते हुए श्री कृष्ण ने उसे शंखनाद करने का निर्देश दिया। युद्ध शुरू हुआ। अंत में पांडवों की जीत हुई। एक बार फिर श्री कृष्ण अर्जुन को अपने साथ सुदूर क्षेत्र में भ्रमण करने के लिए ले गए। चारों तरफ भ्रमण करने के बाद श्री कृष्ण एक निश्चित स्थान पर रुके और एक घंटी जो कि हाथी पर बांधी जाती थी उसे देखकर विचार करने लगे। अर्जुन, उन्होंने कहा, क्या आप मेरे लिए ये घंटी उठाएंगे और इसे एक तरफ रख देंगे? निर्देश बिल्कुल सरल था, परंतु अर्जुन के समझ में कुछ नहीं आया। हाँ, ये घंटी, श्री कृष्ण ने दोहराया, ये वही घंटी है जो हाथी की गर्दन पर पड़ी थी जिस पर मैंने तीर मारा था। अर्जुन बिना किसी और सवाल के भारी घंटी उठाने के लिए नीचे झुका। जैसे ही उन्होंने इसे उठाया, उसकी हमेशा के लिए जैसे दुनिया बदल गई। एक, दो, तीन, चार और पाँच, चार युवा पक्षियों और उसके बाद एक गौरैया उस घंटी के नीचे से निकले।
बाहर निकल के माँ और छोटे पक्षी कृष्ण के इर्द गिर्द मंडराने लगे एवं बड़े आनंद से उनकी परिक्रमा करने लगे। अठारह दिन पहले प्रभु श्री कृष्ण द्वारा काटी गई एक घंटी ने पूरे परिवार की प्राणों की रक्षा की थी। मुझे क्षमा करें हे श्री कृष्ण, अर्जुन ने कहा, आपको मानव शरीर में देखकर और सामान्य मनुष्यों की तरह व्यवहार करते हुए मैं भूल गया था कि आप वास्तव में कौन हैं। और अर्जुन भगवान श्री कृष्ण के चरणों में गिर गए। साथियों, प्रभु हमारे साथ हैं। रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी लिखा है कि करहूँ सदा तिनकी रखवारी, जिमी बालक राखे महतारी। अर्थात जैसे एक माँ अपने बच्चे की रखवाली करती है, ठीक वैसे ही प्रभु अपने भक्तों की हिफाजत करते हैं।